नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सीटर 2018 की जो ऑफिशल आंसर की है वो अनाउंस कर दी जा चुकी है लेकिन यहां पर बहुत ज़ Quesions पर यहां पर अपतियां दर्ज करी गई हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आज की इस वीडियो पर हम डीटेल में उन Ques 110 के बारे में पेपर वन और फेपर टू के जो Ques 15 पर अपतियां दर्ज करी हैं विध्यार्थ यहोंने उनके बारे में डिसक्स करने़ने वा जो तो वीडियो हम बनाते हैं मेनत करते हैं तो आप लोगों से राइक आप को बताना किना कैसे तो प्रशन है तो पहला जो कौश्टन है वो जिस पर पति पेपर 1 पहले वाला हो पेपर वन में तो जो पहला कोशन है वो सेकिंड कोश्चन है वन ओफ द क्रिटिक की ऑफ देस्ट हैस बीन डैट जो यह कोशन इस पर भी आपत्ती दर्ज करी गई है तो इसका जो सीटेट पे ऑफिशल आंसर की में जो आंसर था वो चोथा नंबर था लेकिन जो सीखने के लिए मुल्यांकन और सीखने के मुल्यांकन दोनों का उपयोग कर सकते हैं तो इसका जो सीटेट में आंसर आया वो चोथे नंबर है बच्चों की प्रगटी और उपलब्दी स्थर को जानने में लेकिन जो अपत्ती दर्ज करी गई है वो पहले नंबर पर दर्ज करी गई है बच्चे की सीखने की जरूरतों को जानने में और तदनुसार सिश्चन रननीती का चैन करने में तो इस जो आंसर पहली ओप्शन पर जो है अपत्ती दर्ज करी गई है इसके बाद जो कोश्चन है जिस पर अपत्ती दर्ज करी गई है वो 85 नंबर का कोश्चन है which national curriculum framework recommended environmental studies to be taught as integrated curricular area the primary level तो जो official seated की answer की में जो answer आया था वो तीन नंबर का answer था लेकिन जो इसका सही answer है वो चोटा है NCF 2005 जो है इसका सही answer है इस पर जो है बच्चों ने आपतियां दर्ज करी है लेकिन जो seated की official answer की में वो answer था वो था NCF 1975 लेकिन जो सही answer है वो 2005 है मैं आप लोगों के साथ वही question discuss करने वाला हूँ जिन पर की short short जो है आप लोगों को bonus marks मिल सकते हैं क्योंकि इन questions के जो answer है वो directly जो है answer की में गलत दिये हुए थे वो पस्ट रूप से इनके answer जो है वो कुछ और है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं कि इसका 1975 जो है directly इसका गलत answer है और सही answer था 2005 इसके बाद जो 81 number का question है इस पर सबसे ज़्यादा पतिया दर्ज करी गई है सबसे ज़्यादा लोगों ने इसी questions पर जो है objection किया है women are weaker than men it is a dash तो जो यह question है इसका जो officially answer key में जो answer आय है तो वह मिथक दिया हुआ था लेकिन जो इसका ताही आंसर है और इस question पर सबसे यादा objection किया गया है इस question पर short short आप लोगों को एक तो bonus marks मिलने ही वाला है इसके बाद का जो question है वो 95 number का question है according to the observation international curriculum framework ncf 2005 English is a dash language in India तो इसका जो official answer की में answer दिया वो तो तीन number का है लेकिन जो बच्चों ने अपत्ती दर्ज करी हो second number के जो option है first यानि कि first है इस पर अपत्ती दर्ज करी गई है according to the student लेकिन जो official answer किया थे उस पर तीन यानि global answer दिया हुआ था इसके बाद जो question है जिस पर अपत्ती दर्ज करी गई है वो 77 number का question है इस question पर्यावरन अध्यायन के संधर्व में बोज के बिना सीखना क्या बताता है तो इस question पर भी अपत्ती दर्ज करी गई है school bag का कम बजन इसके बाद देखते है कौन सा next question है इसके बाद जो question है वो English का question है 110 number जो question है explain which of the following best explain how gun powder वास था नेमीसिस ओफ ट्रेडिशनल कैजल्स तो जो जो ऑफिशल आंसर किया है जिसमें की दिया हुआ है तो तीसरा जो canons were able to knock down stone walls so kazzles offered a little protection तो यह आंसर जो है ओफिशल आंसर की में दिया गया है लेकिन जो बच्चों ने जो है अपत्ती दर्ज करी है वो पहली option के लिए अपत्ती दर्ज करी है question है और listening stimulus तो जो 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 ऑफिशल आंसर की में है उसमें तीसरा नंबर का option जो है वो सही दिया हुआ है प्रेजेंस और information gap activity such as giving directions तो यह आंसर जो है ओफिशल आंसर की जो सीटेट ने दी है उसमें सही दियो है लेकिन जो बच्चों ने अपत्ती दर्ज करी है वो पहले नंबर के option पर दर्ज करी है इस listening to a good commentary to review it तो यह वाली option जो है बच्चों के ने कहा है कि यह उत्तर जो है इसका सही है इसके बाद जो second most अपत्ती दर्ज होने वाला question है the founder of structural grammar अम्रवास तो यह वाले question पर भी काफी ज्दा मातरा में जो है अपत्ती दर्ज करी गई है इसका जो answer की में option थी वह तीशरी के में Butter जो है आफ़िशल आंसर की में दिया हुआ था तो यह बात रही paper 1 के हमने बात करी अब बात करते हैं paper two पे कि कौन कोंशे questions पर जो है अपतिया दर्ज करी गई है चो paper two में पहला question है जिस पर कि अपतिया दर्ज करी गई है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि बार्वा question the right of children to free and compulsory education act 2019 ensures the right of children with disabilities to free education from तो जो official answer की है उसमें जो second option है six years to fourteen year यह official answer की में answer आया था लेकिन जो अपतिया दर्ज करी गई है वो पहली option के लिए three years to eighteen years के बीच में जो है अपतियां दर्ज करी गई है आप दो option भी हैं एक fourth वाला भी है six years to eight year और three years to eight year इन दोनों options पर बच्चों ने जो है अपतियां दर्ज करी है तो इन दोन आंसर की जैन के फस्ट ए सेकंड वीक में डिक्लेयर कर दी जाएगी और हमने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाया है सीटेट टुथाउजन एक्जामिनेशन का कि कितनी कट ओफ जाने वाली है वो वीडियो आप जरूर देख लीजेगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल इस पर आपत्ती दर्ज करी रही है पहले ऑप्शन पर ट्रू विकोज एर्रस रिफ्लेक्ट दा थिंकिंग ओफ चाइल्ड तो यह वाला को जो ओप्शन इस पर आपत्ती दर्ज करी गई है 46 नंबर के क्वेशन पर इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेशन है जिस पर की आप लोग इसको बहुत इजी क्वेशन है और डायरेक्ली इसका आंसर आप यहां पर देख सकते हैं इसका आंसर दस होने वाला है यानि कि पहली ऑप्शन इसका सही आंसर होने वाला है जिसके आप लोगों को शोर्ट एक तो बोनस मार्क्स मिलेगा ही मिलेगा इसके बाद जो नेक्स्ट कोशन है जिसपर की पेपर टू का जो नेक्स्ट कोशन जिसपर की बच्चों ने अपत्यां दर्ज करी हैं वह 72 नंबर का कोशन है एकोडिंग तो एंसेफ 2005 गुड़ साइंस एजुकेशन इस टू तो लाइफ वाट ड़स दिस मीन तो जो इसका ऑप्शन ऑफ पर अपतियां दर्ज करी हैं साइंस शुट इनेबल दा चाइल्ड इन लर्निंग दा प्रोसेस ऑफ अक्वाइरिंग साइन्टिफिक नॉलेज तो इस पॉस्टिं पर अपत्यां दर्ज करी गई है आप से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप के पास अगर कोई डावट है के रिकार्डिंग तो कमेंट में जरूर पोश सकते हैं और आप अपने मांक्स भी शेर कर सकते हैं कितने मांक्स आप लोगों के आ रहे हैं और अगर आपने कोई भी अपत्ती दर्ज करी है तो आप वह भी कमेंट में हमें जरूर बताएगा कि आप लोगों ने किस कोश्चन प पर अपत्ति दर्ज करी गई है first जो option है more frequent test and examination इस option पर अपत्तियां दर्ज करी गई है पेपर 2 के question पर 76 number के question पर इसके बाद जो next question है जिस पर की बहुत ही काफी मात्र में अपत्तियां दर्ज करी गई है वह 132 number का question है the method of teaching foreign language without using the pupils first language is जो official answer आया था वो direct method दिया हुआ था official answer की में जो लेकिन इसका बच्चों ने अपत्तियां दर्ज करी है वो classical method पर दर्ज करी गई है so guys मैं आप लोगों को बता दूं कि ये कुछ question थे जिन पर की अभी तक details सामने आ सकी है कि बच्चों ने इन questions पर जो अपत्तियां दर्ज करी हुई है और मैं आप लोगों को बता दूं कि जो सीटेट की cut off वगेरे की detail वीडियो है कि 78 वाला पास होगा या नहीं होगा ये मैंने एक अलग से वीडियो पर detail में बताया हुआ था आप उस वीडियो को जरूर देख लीजेगा लिंक आपको description में मिल जाएगा इस वीडियो को like जरूर कर दीजेगा और अपने दोस्तों के साथ share जरूर कर लीजेगा हमने आप लोगों को यहाँ पर detail में सारे questions बता दिये हैं अगर आपको कोई doubt अभी भी है तो आप लोग नीचे comment करके हमसे पूर सकते हैं हम आप लोगों को reply करने की कोशिस करेंगे अ जल्दे से subscribe कर लीजी आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद